सो ये व्हाट्सअप गाइस, इस वाली वीडियो में आपको पांच टिप्स बताने वाला हूँ जिससे आपका गेम प्ले काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो सकता है। तो यार मेरे साथ बने रहो और चैनल पर ना तो सब्सक्राइब पेल दो अभी से, क्योंकि तुम्हारे भाई ऐसे वीडियोस अब लाते रहेगा, ठीक है। तो यार लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस अभी जो आया वो है एक नया अपडेट एंड यार इस वाले अपडेट में ना जो ए के एम का डैमेज है वो बढ़ा दिया गया एंड यू एम पी का थोड़ा डिक्रीज़ किया गया है। तो यार देखो ए के एम का डैमेज मतलब पहले देखो कॉम्पिटिटिव में सब लोग के सब लोग यू एम पी ज़्यादा प्रीफर करते थे, बट यार अभी मैं बता दूँ अगर आप ए के एम चलाओगे तो ज़्यादा फ़ायदे में रहोगे, because ए के एम का जो एम असिस्ट है वो भी बढ़ा दिया गया एंड यार उसी के साथ साथ जो डैमेज परसेंटेज है वो भी काफ़ी ज़्यादा हद तक बढ़ा दिया गया है। तो यार यहाँ पे एक ग्राफ है, मैं इसके थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो यार आप यहाँ पर देख सकते हो हेडशॉट एंड बॉडी शॉट में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट यार हाथ और पैर पे अगर एमओ लगेगी तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करने वाला है, because ज़रूरी नहीं है सारे के सारे बॉडी शॉट लगे, आपका ऑलमोस्ट एक दो शॉट हेड हाथ पे लग ही जाता है, ठीक है। एंड यार हाथ का जो डैमेज है वो ग्रोजा से भी काफ़ी ज़्यादा एंड यार जो एम असिस्ट है वो भी ए के एम का काफ़ी ज़्यादा खतरनाक कर दिया गया है।
और यार ये वाला अपडेट का ए के एम भाई सबसे ज़्यादा फ़ायदा करने वाला है कैंपर्स के लिए, because उनकी ऑलमोस्ट गोलियां पैर पे लगती जो सपोले होते हैं। खैर छोड़ यार, अब अपन बढ़ते हैं सेकंड टिप की तरफ।
तो यहाँ पर जो हमारी सेकंड टिप है वो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है अगर आपको किसी बंदे को सरप्राइज़ करना है या फिर आपको कहीं से रिलीव करना है। भाई देखो यार फुटस्टेप से ऑलमोस्ट सारे के सारे बंदे अपने को पता कर लेते हैं कि अपन कहाँ जा रहे हैं। एंड ये वाली जो ट्रिक है अभी फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। तो यार आपको सिंपल से जंप एंड पंच करना है जिससे कि एनिमी के आपके बिल्कुल फुटस्टेप नहीं आएंगे एंड आप वहाँ से लीव कर सकते हो अगर पूरी की पूरी स्क्वाड आप पे चढ़ रही है एंड आपको वहाँ से एस्केप करना है। तो भाई ये वाली ट्रिक काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। या फिर आप किसी बंदे को सरप्राइज़ करना चाहते हो, आप बिना फुटस्टेप दिए उसके पास पहुंचना चाहते हो, तो ये वाली ट्रिक काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। एंड इवन आप कितना भी ऊपर से कूदो आपके फुटस्टेप एनिमी को नहीं आएंगे। सो मैं आपको यहाँ पे ये वाला ट्रिक दिखा देता हूँ कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पर मेरा टीममेट है, यहाँ से ऊपर से जंप करता है एंड इसने यहाँ पे पंच नहीं किया जिसकी वजह से इसका फुटस्टेप का साउंड आया एंड आप इसके फुटस्टेप सुन ही सकते हो। फिर उसके बाद मैं इसे वापस जंप करने बोलता हूँ एंड इस बार ये बंदा पंच करता है। तो यहाँ पर इसके बिल्कुल भी फुटस्टेप नहीं आया जैसे कि आप देख सकते हो। एंड यहाँ पर एक और चीज़ है, अगर आप जंप करके पंच करते करते अगर अपनी पोजीशन चेंज करोगे तो यार आपके फुटस्टेप तब भी, भी नहीं आएंगे। अब देखो यार नॉर्मली बंदा कैसे चलता है और अगर यहीं पे ये बंदा पंच कर करके रन करे। जो यार यहाँ पे थर्ड टिप है भाई वो आईपैड व्यू को लेकर है। एंड यार इस चीज़ में बहुत सारे लोग धोखा खाते हैं, ठीक है। तो यार देखो आईपैड व्यू होता क्या, वो थर्ड पर्सन एक सेटिंग में कंट्रोल होते हैं, वहाँ से हम क्या कर सकते हैं अपने मतलब कैरेक्टर का पूरा व्यू देख सकते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है भाई सामने का पूरा एरिया दिखता है एंड उसके वजह से जो एनिमी होता है वो छोटा दिखने लगता है। एंड अगर हम उसको माइनस में करेंगे तो एनिमी बड़ा दिखता है। रुको मैं आपको इस चीज़ से समझाता हूँ।
तो यार यहाँ पे मैंने टीममेट को एक रूम के कोने में खड़ा कर दिया। अभी आप देख सकते हो कि भाई मेरा आईपैड व्यू फुल है एंड मेरा जो टीममेट है उसकी फुल फुल बॉडी दिख रही है। एंड जैसे मैं कम करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो उसकी मतलब वो मेरे थोड़ा क्लोजर आ चुका है। वापस एक बार देखते हैं, अब यहाँ पे ये इतना क्लोज था एंड जैसे मैं ये करता हूँ आईपैड व्यू ऑन करता हूँ, एक सेकेंड पूरा नाइन्टी करता है। एंड जैसे 90 की आप देख सकते हो कितना छोटा हो गया ये, तो आप समझ सकते हो कि लाइक एम कितना ज़्यादा चोक हो सकता है आपका इस चीज़ की वजह से। तो यार देखो जो भी मोस्टली कॉम्पिटिटिव प्लेयर होते हैं भाई उन लोग आईपैड व्यू पे स्विच नहीं करते जल्दी, बिकॉज यार उन लोग ने काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस किया होता है नॉन आईपैड व्यू में। एंड यार यहाँ पे किसी का कुछ ये नहीं है, दोनों में आपको एडवांटेजेस मिल जाते हैं। एक में होता है कि लाइक आपको बड़े मतलब बड़ा व्यू मिलता है एंड ईजिली बंदों को स्पॉट कर सकते हो, लाइक मतलब ज़्यादा एरिया मिलेगा तो आपके लेफ्ट राइट में भी जो बंदे रहते हैं वो आ जाते हैं आपके कैमरा एंगल में। एंड यार जो आपके चमकीले कपड़े होते हैं आप उसको भी देख सकते हो, बट जो आईपैड व्यू नहीं होता, जो हम लोग ऐसे खेलते तो यार उसमें कैरेक्टर थोड़ा सामने दिखता है, आपका क्रॉस हेयर बड़ा दिखता है, तो मैं आप इजीली उसको हेड वगैरह मार के नॉक कर सकते हो। तो यार यहाँ पे आप देख लो आपको कौन सा व्यू ज़्यादा पसंद आता है, आपके लिए कौन सा ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो यार मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ जो 80 होता है नॉन नॉन आईपैड व्यू, वो यूज़ करता हूँ बिकॉज मेरे को उसमें ही जमता है। एंड आईपैड व्यू में लाइक मेरा काफ़ी ज़्यादा एम चोक होता है, बट आप ट्राई कर सकते हो आपके हिसाब से, ठीक है। तो यार अब बात करी जाए फोर्थ टिप के बारे में, भाई ये वाली टिप आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाली है। तो यार देखो मोस्टली होता क्या, कहीं बंदा दूर है आप स्प्रे मारते हो एंड बंदा मूव कर रहा है, तो कई बार ऐसा होता है कि लाइक आपका एम लेफ्ट राइट होते रहता है एंड उसकी वजह से बंदे को आपकी बुलेट्स कनेक्ट नहीं होती है। तो भाई यार यहाँ पे आप सभी को पता है हमारे गेम में एक शॉपिंग मॉल है जो कि काफ़ी टाइम से चले आ रहा है, कितने सारे अपडेट्स आ गए, बट शॉपिंग मॉल स्टिल हमारे गेम के अंदर है। तो यार शॉपिंग मॉल के अंदर एक स्टॉक मिलता है जिसे लगाने के बाद भाई आपका जो बुलेट कनेक्टिविटी है ना वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है एंड यार आपकी स्प्रे हो वो भी काफ़ी ज़्यादा सेक्सी चलने लगती है। तो यार मैं दिखा देता हूँ कौन सा है, आपको जाना है सिंपली शॉपिंग मॉल में एंड 10 कॉइन में ये फ़िलहाल मिल जाता है। तो आप ये वाला चेक कीजिए भाई, इस चीज़ से ना स्प्रे क्या खतरनाक जाता है भाई, मतलब लिटरली चुम्मा, ठीक है। तो यार अभी अपन बढ़ते हैं अपने लास्ट टिप के ऊपर। तो भाई लोग यार देखो ये एक एक्सपेरिमेंट है, मैंने अपने टीममेट को काफ़ी सारा धोया। तो यार देखो मोस्टली ऐसा होता है अपने घर में मौली आती है, जब बंदे पुश कर रहे थे मौली वगैरह करते नेड करते हैं, ठीक है। सो यार यहाँ पे दो तीन चीज़ें जो कि नेड से आपको बचा सकती है। एंड भाई मुझे एक चीज़ पता चली जो कि आपको भी जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। एंड यार जो मौली होता है यार वो उससे कैसे बचना है आपको ये भी बता देता हूँ। अब मैंने शैक्स में ट्राई नहीं करा, लाइक जो छोटे छोटे कंपाउंड होते हैं उसमें भी ट्राई करेंगे बाद में। तो यार फिलहाल अभी अपन ये चेकआउट कर लेते हैं। तो यार मोस्टली होता क्या है, अगर अपन किसी ऑब्जेक्ट के पीछे एंड किसी बंदे ने नेट फेंका, अगर आप एक ऑब्जेक्ट के पीछे तो आपको कुछ भी डैमेज नहीं पड़ता है। जैसे कि यहाँ पे मेरा टीममेट क्राउच हुआ पड़ा है फिर भी उसे डैमेज नहीं पड़ा। एंड अगर आप यहाँ पे प्रोन होते हो तो भी डैमेज नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ पे मैं अपने टीममेट को ये देखना चाहता था अगर खड़ा हुआ बंदा तो उसको डैमेज पड़ता है क्या, तो यहाँ पे वो बस खड़ा था एंड वो नॉक हो जाता है, ठीक है। तो यार ये एक चीज़ होती है। तो फिर अगर आप लाइक नेट वगैरह आया तो ऐसा कुछ ऑब्जेक्ट है उसके पीछे आप प्रोन हो जाओ, बट यार ये ऑब्जेक्ट हर जगह वर्क नहीं करता। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है, चलो लेट्स गो।
तो यहाँ पर आता हूँ मैं, यहाँ पे आप ये बोरियाँ देख रहे हो भाई, ये भी एक ऑब्जेक्ट है, लाइक इसके पीछे भी अगर प्रोन होता है तो मुझे लगा डैमेज नहीं पड़ेगा। सबसे पहले मैं टीममेट को खड़ा ही रखने बोलता हूँ, जैसे खड़ा था वैसे ये नॉक हो जाता है, जैसे कि स्टोन पे हुआ था। तो भाई ये ये चीज़ ठीक था, ठीक है, यहाँ तक तो समझ आता है। यहाँ पे मैं इसको फटाफट रिवाइव देता है एंड इस बार वो क्राउच होता है। एंड यार ये चीज़ देखने के बाद पहले तो मैं काफ़ी हंसा, लेकिन यार मेरे को एक बात समझ नहीं आया, जब ये क्राउच था तब भी भाई इसको डैमेज पड़ा गोनी के पीछे। मतलब ये ऑब्जेक्ट है ना भाई, मतलब आपको बचाने वाला नहीं है अगर नेड वगैरह आता है तो। आ, मौली शायद रोक देता है, अब उसका मौली का भी आइडिया नहीं, बट अपन आगे ट्राई करेंगे। बट यार नेड से नहीं संभाल पाता। अब यार यहाँ पर मैं खुद ट्राई करने जाता हूँ, इस बार मैंने सोचा मैं बच जाऊँगा क्योंकि मैं प्रोन होने वाला था। एंड प्रोन होने के बाद भी देखो क्या होता है। तो भाई दैट्स इट, ये तो साफ हो गया कि लाइक भाई ये जो गोनी वाली लेयर है वो किसी भी काम की नहीं है। तो नेक्स्ट टाइम से अगर आप कहीं पे भी लाइक यसनापोली या फिर उसके अलावा कहीं आपको ये दिखता है तो इसके पीछे कवर लेने की सोचना भी मत, अगर बंदों ने नेट कर दिया तो भाई वो आर पार भाई हैकर की तरह आपको ऐसे पेल के चला जाएगा, ठीक है। तो यार बस आज वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और वीडियो में अगर आपको ज़रा सा भी हेल्प हुई होगी तो लाइक मार दो भाई एक छोटा सा। एंड आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। एंड यार सच्ची बताओ, इस पांच टिप बताने के लिए मैंने अपना पूरा का पूरा गेम प्ले ख़राब किया, जबकि मैं इसको वॉइस ओवर करके अच्छा खासा गेम प्ले बना सकता था। खैर छोड़ो यार, आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड सी या।